नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं शुभई आपके साथ। आज देशवासियों के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण और यूं कहें तो खास दिन है, वो इसलिए क्योंकि साल 2021 का आम बजट वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण की तरफ से पेश किया जा रहा है। यूं तो इस बजट में कई सारी बातों की घोषणा की गई है, लेकिन इन सब के बीच ऑटोमोबाइल सेक्टर में क्रांति लाने के लिए एक महत्वपूर्ण घोषणा इस बजट में की गई है। आपको बता दें कि तीस प्रतिशत तक नए वाहन की खरीदारी सस्ती हो जाएगी, यानी कि अगर आप किसी गाड़ी को एक लाख रुपए में पहले खरीदते थे तो अब सिर्फ और सिर्फ सत्तर हजार रुपए में आपको वो गाड़ी मिल जाएगी। साथ ही इस बजट और इस नई घोषणा को वॉलंटरी स्क्रैपिंग पॉलिसी का नाम दिया गया है। अब इस पॉलिसी से आपको क्या कुछ फायदा मिलेगा और इसके तहत और कौन-कौन सी बातें सामने आई हैं, वो पूरी जानकारी आपको देते हैं। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के इस बड़े ऐलान के बाद से तीस प्रतिशत तक नए वाहन सस्ते हो जाएंगे और वित्त मंत्री ने अपना बजट पेश करते हुए यूं तो कई बड़ी घोषणाएं की है, लेकिन ऑटो सेक्टर के लिए वॉलंटरी स्क्रैपिंग पॉलिसी के लाने के ऐलान से संभवतः वाहन सेक्टर को नया जीवन मिलेगा। बजट में वॉलंटरी स्क्रैपिंग पॉलिसी के ऐलान के बाद अनुमान लगाए जा रहे हैं कि नए वाहन तीस प्रतिशत तक सस्ते हो जाएंगे। अब बड़ा सवाल ये है कि आखिर ये होगा कैसे। इस नई पॉलिसी के ऐलान के बाद अब निजी गाड़ियां बीस व व्यावसायिक वाहन पंद्रह साल के बाद सड़कों पर नहीं उतर सकेंगे। ऑटो सेक्टर के लिए एक बहुत बड़ी सकारात्मक खबर है। बहुप्रतीक्षित वाहन कबाड़ नीति के लागू होने से सुस्ती और गिरावट का सामना कर रही देश की अर्थव्यवस्था को ताकत मिलेगी। नई गाड़ियों की वही ग्राहकों को नए वाहन तीस फीसदी तक सस्ते मिलेंगे। पुराने वाहनों से वायु प्रदूषण में पच्चीस फीसदी की कमी आएगी और इसी तरह स्टेप इनटू पर बड़े पैमाने पर रोजगार उपलब्ध होगा। आपको बता दें कि नई गाड़ियों की मांग बढ़ने से ऑटोमोबाइल सेक्टर रफ्तार पकड़ेगा। ग्राहकों को नए वाहन तीस फीसदी तक सस्ते मिलेंगे। पुराने वाहनों से वायु प्रदूषण में पच्चीस फीसदी की कमी आएगी। वहीं स्क्रैप सेंटरों पर बड़े पैमाने पर रोजगार उपलब्ध होंगे। वित्त मंत्री के इस ऐलान के बाद महिंद्रा एंड महिंद्रा, मारुति बजाज ऑटो और अशोक लेलैंड शेयरों में दो फीसदी की बढ़त देखने को मिली है। वहीं बीएसई ऑटो इंडेक्स दो फीसदी ऊपर था। Maruti Suzuki, Tata Motors and Mahindra and Mahindra कुछ ऐसे शेयर हैं जिनको सरकार के ऐलान के बाद काफी फायदा होगा। कुछ सप्ताह पहले सरकार ने नई स्क्रैपेज पॉलिसी को मंजूरी दी थी, जो अप्रैल दो हज़ार बाईस में प्रभाव में आएगी। सरकार ने पंद्रह साल से पुरानी गाड़ियों के स्क्रैपिंग को मंजूरी देने के लिए मोटर व्हीकल एक्ट में जुलाई दो हज़ार उन्नीस में संशोधन का प्रस्ताव रखा था। बहुप्रतीक्षित स्क्रैपेज पॉलिसी एक अप्रैल दो हज़ार बाईस से लागू होगी। सरकार के इस कदम का मकसद प्रदूषण फैलाने वाले वाहनों को सड़क से हटाना है और इसके लिए भारत स्टेज वीआई स्टैंडर्ड मानक के वाहन मालिकों को इंसेंटिव भी उपलब्ध कराया जाएगा।
तो नई स्क्रैपिंग पॉलिसी के तहत जो निजी गाड़ियां हैं वो 20 साल के बाद और व्यावसायिक गाड़ियां 15 साल के बाद अब सड़कों पर नहीं उतरेंगी और इस पॉलिसी का सीधा असर जनता को मिलेगा। और साथ ही साथ आपको बता दें कि 30 फीसदी तक वाहन अब सस्ते हो जाएंगे और ऑटोमोबाइल में वाकई इस नई घोषणा के बाद क्रांति आएगी। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।